नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Tezpur University. ये एक Central University है और यहाँ PhD admission का notification ऑलरेडी आ चुका है 2021-2022 के लिए और यहाँ जितने भी सारे डिपार्टमेंट है सारे के सारे डिपार्टमेंट में आपको PhD का एडमिशन मिल जाएगा। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल Website में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो चलिए हम इसको शुरू करते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है Tezpur University का ऑफिशियल Website. ये एक Central University है और ये असम में लोकेटेड है। यहाँ आप थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको देखने के लिए मिलेगा एडमिशंस। देखिए लेफ्ट साइड कॉर्नर में मेंशन किया एडमिशंस, एडमिशन 2021-2022 रिलेटेड नोटिस, एडमिशन 2021-2022 रिलेटेड नोटिस मेंशन किया गया है। तो हम ऊपर वाला के ऊपर क्लिक करेंगे, जो फर्स्ट मेंशन किया गया है तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो यह है इसका notification पेज। यहाँ आप देख सकते हो B Tech, then M Tech, PhD सारे के सारे notification के बारे में यहाँ डिस्कस किया गया है। तो थोड़ा सा आप नीचे आओगे, यहाँ आपको तीन चीज़ मिल जाएगा। एक Tezpur University Prospectus 2021 के लिए हम इसको ओपन करेंगे। उसके बाद admission announcement for B Tech, M Tech, PhD programs, हम इसको भी ओपन करेंगे। उसके बाद अंडरटेकिंग फॉर्मेट, ठीक है, आज जो भी कोई काम कर रहा है किसी ऑर्गेनाइजेशन में या कोई टीचर है, लेक्चर है, प्रोफेसर, उसके लिए एक अंडरटेकिंग की ज़रूरत होता है, तो वो चाहे तो यहाँ से डाउनलोड करके भी देख सकता है। तो पहले चलिए उसका जो notification हम देख लेते हैं। Prospectus अभी भी डाउनलोड हो रहा है। तो ये है इसका Prospectus, आप यहाँ देख सकते हो Tezpur University, ये Central University, office of the controller of examination. यहाँ मैं डायरेक्ट चलता हूँ PhD सेक्शन में। यहाँ देखिए डिपार्टमेंट यहाँ मेंशन किया गया है, PhD कौन कौन सा डिपार्टमेंट में आपको PhD करने का अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। First department under school of science, chemical science, environmental science, molecular biology and biotechnology, then mathematical science and physics. Science के ये सारे के सारे डिपार्टमेंट में आपको मिल जाएगा PhD करने के लिए। इसके साथ साथ departments under school of engineering, computer science and engineering, civil engineering, electronics and communication engineering, electrical engineering, energy, food engineering and technology, mechanical engineering and applied science, ये सारे के सारे इंजीनियरिंग सब्जेक्ट में आपको PhD करने का अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। Then department under school of management science, यहाँ आप देख सकते हो मेंशन किया गया business administration and commerce. Then आप देख सकते हो department under school of humanities and social science, यहाँ English, Hindi, mass communication and journalism, sociology and social work. तो ये सारे के सारे मिला करके मोर देन 21 सब्जेक्ट में आप यहाँ PhD कर सकते हो।
देन यहाँ मेंशन किया गया है एडमिशन का प्रोसीजर क्या है। यहाँ तीन प्रकार का प्रोसीजर है, मीन थ्री स्टेप्स है। फर्स्ट, आपका जो एकेडमिक परफॉर्मेंस है ये टेंथ से लेकर ऑनवर्ड्स आपका देखा जाएगा। उसके बाद आपका आ, जो एक स्टेटमेंट ऑफ पर्पोज और जो ऑनलाइन क्वेश्चंस होगा, मतलब आपका जो एक रिटन टेस्ट होगा, एंड थर्ड राउंड होगा आपका जो पर्सनल इंटरव्यू, ठीक है। और जिन्होंने यूजीसी और सीएसआईआर का नेट, गेट, स्लेट जो भी दिया है ये सब एग्जेम्प्टेड है, इनको फर्स्ट राउंड ऑफ जो एंट्रेंस होता है ये देने की जरूरत नहीं है। और उसमें एमफिल भी शामिल है, एमफिल वालों को भी कुछ एग्जाम देने की जरूरत नहीं है, वो डायरेक्ट आएंगे पर्सनल इंटरव्यू राउंड के राउंड में। और कोई भी student already graduate sorry masters complete हो चुका है मगर उसका रिजल्ट आ चुका है मगर सर्टिफिकेट्स नहीं आया, जैसे कि फाइनल ईयर का स्टूडेंट, वो भी यहाँ एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। आप यहाँ देख सकते हो candidates who have completed the pre final examination and received the mark sheets will be eligible to apply for MTech and PhD programs, ठीक है। बाकी थोड़ा कुछ मेंशन किया गया है, आप चाहो तो इसको पढ़ ली पढ़ लेना थोड़ा। और यहाँ देखिए मेंशन किया गया है प्रोसीजर क्या है अप्लाई करने का। ये जो बहुत बड़ा सा दिख रहा है ये आपका लिंक है, इस लिंक के थ्रू में आप यहाँ ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। और इसके लिए जो एप्लीकेशन फ़ी रखा गया है ये जनरल के लिए रखा गया है आठ सौ रुपया and S C S T reserve category के लिए चार सौ रुपया, ठीक है। और ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है, आप यहाँ देख सकते हो ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है। और इसका जो लास्ट डेट है अप्लाई करने के लिए ये है दस आठ दो हज़ार इक्कीस। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप इसको याद रखिए। इसका जो लास्ट डेट है दस अगस्त तक है, तो कोई भी यहाँ अप्लाई करना चाहते हो तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। देन हम थोड़ा नीचे चलेंगे और देखेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ मेंशन किया गया है जो prerequisite and the area of research of the PhD program are given below. तो यहाँ आप देख सकते हो डिपार्टमेंट, देन डिपार्टमेंट के अंदर कौन सा सब्जेक्ट लेकर आप phd करना चाहते हो और इसके लिए क्या-क्या जो रिसर्च एरिया है आपका यहाँ मेंशन किया गया है, आप यहाँ देख सकते हो। अप्लाइड साइंस, देन तो यहाँ भी देखिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी मेंशन किया गया है। जिन्होंने भी बी टेक किया है या बी किया है और उसका जो मार्क्स है ये 80% से ज़्यादा है तो वो भी यहाँ एलिजिबल है ये अप्लाई करने के लिए। बाकी ऐसे अपना अपना डिपार्टमेंट में के लिए आप यहाँ देख लेना आप कौन सा डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हो, इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। जैसे कि कॉमर्स, कॉमर्स में आप देख सकते हो कॉमर्स के लिए जो जिन्होंने एम एम कॉम किया है, एम ए किया है, एम एस सी किया है इकोनॉमिक्स से, या एफ सी ए किया है, या एफ सी एम ए किया है, या एफ सी एस किया है, वो सारे के सारे स्टूडेंट यहाँ एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। और इस आपका जो रिसर्च एरिया क्या रहेगा ये accounting, finance, then sustainability, then corporate governance, then development economics, ये सारे के सारे सब्जेक्ट लेकर आप यहाँ phd कर सकते हो। ठीक इसी प्रकार आप देख लेना सारे के सारे सब्जेक्ट यहाँ मेंशन किया गया है। और इसका आप सबको पता है कि मिनिमम जो क्राइटेरिया होता है अप्लाई करने के लिए किसी भी मास्टर डिग्री में 55% होना चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, और जो रिजर्व कैटेगरी होते हैं उनके लिए कम से कम 5% का रिलैक्सेशन मिल जाता है, मतलब 50% में। तो ये सारे के सारे जगह ये लागू होता है। तो यहाँ भी वही है।
तो ये था इसका डिटेल्स। बाकी आपको याद रखना है इसका जो लास्ट डेट है, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो दस आठ दो हज़ार इक्कीस। तो इसका जो Prospectus है अभी तक डाउनलोड नहीं हुआ, तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें सिर्फ मेंशन किया गया है कि आपका जो एंट्रेंस होगा वही सेम प्रोसीजर, आपका दो पेपर होगा। फर्स्ट पेपर में आपका research methodology and second paper में आपका जो सब्जेक्ट से आप बिलोंग करते हैं उसी सब्जेक्ट में आपको मिलेगा क्वेश्चन पेपर। तो ये था इसका डिटेल्स। बाकी इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर आप इसको डाउनलोड कर सकते हो और देख सकते हो। और जिसको भी यहाँ अप्लाई करना है अप्लाई कर सकते हो और यहाँ आपको स्टाइपेंड भी मिल जाएगा। ये आपका Prospectus में यहाँ डिस्क्राइब किया गया है कि यहाँ आपको स्टाइपेंड भी मिल जाएगा क्योंकि एक Central University है। तो जिसको भी एडमिशन लेना है आप एडमिशन ले सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best. जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि हमारा ये Teachersin चैनल ये फुल्ली डेडिकेटेड है teachers के लिए। जो भी एक अच्छा teacher, professor, assistant professor, associate professor बनना चाहते हैं उनके लिए ये फुल्ली डेडिकेटेड है। यहाँ हम teacher से रिलेटेड बहुत सारे studies, competitive exam and jobs के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, और नीचे जो हमारा सोशल मीडिया साइट दिया गया है इसमें आप फॉलो कीजिए, तो जो भी notification आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। Thank you, all the best.